स्वागत है आपको अपने YouTube channel Eklavya study point पे। आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के sociology का important quetsion की सीरीज़ है हमारे एपिसोड नंबर एट। जिसका भी बच्चे का एग्जाम है आपका sociology का रह रहा है, वो क्या करें, एक बार अपनी मतलब सपोर्टिंग मटेरियल को भी पढ़ लिया करें, वहाँ पे समरी वगैरह quetsion अच्छे दिए हुए हैं। और इस वीडियो को देख लें, इस वीडियो में मैं आपको प्रीवियस ईयर के quetsion करा रहा हूँ और ऐसे quetsion करा रहा हूँ जो ज़्यादातर रिपीट है और इनके चांस बहुत ज़्यादा हैं कि आपके एग्जाम में भी ऐसे quetsion आपको देखने को मिले। तो आप इन वीडियो को बहुत ध्यान से देखा करो और quetsion को समझ लिया करो। तो देखिए, लोकतंत्र के रक्षक के रूप में काम करने के लिए जनसंचार माध्यमों से क्या अपेक्षा की जाती है। मान जैसे मान लीजिए मीडिया है, मीडिया जो है वो लोकतंत्र की रक्षा कर सकती है, तो क्या अपेक्षा करोगे आप मीडिया से? तो देखिए, जनसंचार के माध्यम जो हैं वो जनता के रक्षक की तरह काम करते हैं, ठीक है। मीडिया जो है जनता के रक्षक की तरह काम करती है। यदि लोगों के साथ कुछ गलत होता है तो मीडिया जो है उसे देश के समक्ष रखती है और देश के समक्ष रखती है। इससे क्या होता है, उनकी समस्या सरकार तक पहुंचती है, जनता तक पहुंचती है और सरकार उसके लिए एक्शन ले सकती है। जनसंचार माध्यम, चाहे वो टीवी हो, चाहे वो रेडियो हो, चाहे वो न्यूज़ हो, चाहे वो मैगजीन हो, चाहे वो अखबार हो, चाहे वो ब्लॉग हो, चाहे कुछ भी, कोई भी जनसंचार का माध्यम हो, वो निष्पक्ष होने चाहिए। यानी कि किसी के साथ भेदभाव करने वाले नहीं होने चाहिए, निष्पक्ष। चाहे कोई किसी भी व्यक्ति, चाहे कोई किसी भी धर्म का हो, किसी भी जाति का हो, किसी भी रंग रूप का हो, किसी भी स्तर का हो, स्टेटस, चाहे वो अमीर हो चाहे वो गरीब हो, कैसा भी हो, मतलब जिसके साथ भी करें, जो भी करें, निष्पक्षता होनी चाहिए, गल, गलत नहीं होना चाहिए, भेदभाव नहीं होना चाहिए, ठीक है। हम ये अपेक्षा करेंगे मीडिया से। जनसंचार माध्यम को धर्मनिरपेक्ष तथा पारदर्शी होना चाहिए, यानी कि किसी कम्युनल नहीं होना चाहिए, सेक्युलर होना चाहिए और पारदर्शी होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए तीन चार पॉइंट रखे हमने जनसंचार के माध्यम के बारे में, और ये आया हुआ quetsion है, आपको बहुत important है, आप इसे ध्यान से रखिए, क्योंकि कल वाली वीडियो में मैंने आपको जनसंचार के माध्यम बताए थे, अगर आपने वीडियो देखी हो तो। देखिए अगला quetsion है, रेशम मार्ग का क्या महत्व है। तो आपको सिल्क रूट तो आपने पढ़ा ही होगा, छोटे क्लासों में कई बार इसका जिक्र होता है। तो ये सिल्क रूट जो होता था प्राचीन समय में व्यापार के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता था, क्योंकि इससे व्यापार होता था इस, इस मार्ग के जरिए। तो ये रेशम मार्ग जो है प्राचीन काल से ही बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस मार्ग से भारत को उन महान सभ्यताओं से जोड़ा गया था, जैसे चीन की सभ्यता, फारस, मिस्र, रोम, इन सभ्यताओं से जोड़ा गया था, क्योंकि भारत से व्यापार उधर की तरफ होता था। तो आप ये कह सकते हो व्यापार के लिए बहुत important था, ठीक है। इस मार्ग के जरिए व्यापार होता था, ये आपको बता ही दिया। अब आपको क्या करना है, एक काम है आपके लिए, आपको गूगल पे सर्च करना है रेशम मार्ग लिख के, ठीक है। और रेशम मार्ग का आपको मैप सर्च करना है। आप गूगल पे सर्च करोगे तो आपके सामने एक मैप आएगा, उसमें आपको वर्ल्ड के मैप में दिखाया होगा पॉइंट बना के कौन सा किधर जा रहा है, तो आप उससे समझ जाओगे कि किस प्रकार से वहाँ रेशम मार्ग महत्वपूर्ण था। बाकी ये पॉइंट आपको लिखने हैं, क्योंकि मैंने मैप इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि पेपर में आपको दो तीन पॉइंट लिखने, ज़्यादा बड़ा quetsion नहीं आएगा।
एक क्वेश्चन है, ये आया हुआ है क्वेश्चन आपके फुल फॉर्म पूछा गया था इसका पेपर में कि इसका विस्तृत नाम बताओ A I T U C इसका पूरा नाम बताना है। तो All India Trade Union Congress, ये इसका पूरा नाम है, ठीक है। और मैंने इस क्वेश्चन पे पहले भी वीडियो बना रखी है, किसी एपिसोड में आप देख लेना, थर्ड या फोर्थ किसी एपिसोड में इसका जिक्र करा था, वहाँ पे मैंने इसके बारे में पूरा बता रखा है कि स्थापना कब हुई इसकी और क्या काम था इसका, वो सब कुछ वहाँ पे बताया हुआ है। तो यहाँ पे फुल फॉर्म आप देख लीजिए, ये क्वेश्चन पेपर में आया हुआ है आपके। एक क्वेश्चन आपके पेपर में ये भी आया हुआ है कई बार कि ये दो तीन बार रिपीटेड है कि आधुनिक अर्थव्यवस्था में कौन से क्षेत्र महत्वपूर्ण है। तो देखिए, उदारीकरण यानी कि अपनी नीतियों को उदार बनाया हमने, ये तो महत्वपूर्ण है ही। आर्थिक नीतियाँ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि अब जो है अर्थव्यवस्था पे ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारी मतलब संरक्षणवाद की नीतियाँ या कई सारी ऐसी नीतियाँ थी जिससे अर्थव्यवस्था को नुकसान पहुँचा था। तो अर्थव्यवस्था बहुत महत्वपूर्ण है आज के समय में। बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ यानी कि आज के समय में जो मल्टीनेशनल कंपनियाँ होती हैं, ये भी अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि दुनिया भर की जो कंपनियाँ हैं वो भारत से व्यापार करती हैं, भारत की कंपनियाँ जो हैं वो विश्व में व्यापार करती हैं। तो ये एमएनसी वाला दौर चल रहा है आज के टाइम पे, तो आप ये भी याद रखेंगे। इलेक्ट्रॉनिक अर्थव्यवस्था, आज के समय आपको पता है कि मनी ट्रांजेक्शन कितना आसान हो गया है। आप एक क्लिक से, केवल एक मात्र क्लिक से आप पैसे को आराम से ट्रांसफ़र कर सकते हो किसी दूसरे के अकाउंट में। आप इंडिया में हो, आप मान लो आप दिल्ली में हो और दिल्ली से अगर आपको बिहार में भेजना है पैसा, या दिल्ली से मान लो आपको गुजरात में भेजना है पैसा, या मान लो दिल्ली से केरल में भेजना है, आप पूरे इंडिया में कहीं पे भी पैसा भेज सकते हो। और ये तो केवल इंडिया की बात करें, आप वर्ल्ड में भी इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन भी कर सकते हो, ठीक है। यानी कि इलेक्ट्रॉनिक अर्थव्यवस्था हो चुकी है आज के टाइम पे, पैसे को इधर से उधर भेज पाना, बहुत ट्रांसफ़र कर पाना बहुत आसान हो गया है। और ये व्यापार में भी एक बहुत महत्वपूर्ण है। इसी के जरिए तो आज ई कॉमर्स वाला सिस्टम बहुत ज़्यादा मतलब उन्नति कर रहा है। ये जो हम अमेजॉन, फ्लिपकार्ट वगैरह से हम जो चीज़ें मंगाते हैं, ये सब कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉनिक अर्थव्यवस्था के कारण ही ये इतना आसान हो पाया है सब कुछ। फिर है ज्ञानात्मक अर्थव्यवस्था। तो ये चार पांच पॉइंट है और ये पॉइंट जो है आपकी जो cbse की जो क्वेश्चन पेपर होता है उसकी मार्किंग स्कीम आती है, ठीक है। आप अगर मार्किंग स्कीम डाउनलोड करोगे तो आपको ज़्यादा नहीं कुछ क्वेश्चन पेपर की मिल जाएगी। तो ये मार्किंग स्कीम से लिए हुए पॉइंट है, यानी वहाँ पे सेम इस लैंग्वेज में पॉइंट थे, तो आपको ये बिल्कुल परफेक्ट पॉइंट है आपके लिए अगर आप इसको याद कर लेते हो तो आप पेपर में लिख देना। और क्वेश्चन आया हुआ था ओनली टू मार्क्स में, तो दो मार्क्स के लिए केवल दो ही पॉइंट लिखने थे, बट मैंने यहाँ पे आपको तीन से चार पाँच पॉइंट बता दिए। आप इनमें से कोई भी दो तीन पॉइंट याद कर सकते हो। एक क्वेश्चन ये ये रिपीटेड क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा, टेलीविजन के माध्यम से हो रहे परिवर्तन का वर्णन करो। आपको पता है टेलीविजन जो है उस जब से ही आया है जनसंचार के क्षेत्र में इसने क्रांति ला दी है। क्रांति कैसे ला दी है? क्योंकि इससे पहले हम रेडियो वगैरह का इस्तेमाल करते थे। रेडियो जो होता था उसमें केवल हम ऑडियो को सुन सकते थे, यानी केवल सुन सकते थे, जैसे खबरें वगैरह हैं, न्यूज़ वगैरह केवल सुन सकते हैं, तो वो उतना इंटरेस्टिंग नहीं होता था। लेकिन आज टेलीविज़न की वजह से वर्तमान में हम सारी चीज़ों को देख सकते हैं, कहीं पे भी दुनिया की किसी भी जगह पे कोई भी घटना हो जाती है तो लाइव उसको हम अपने न्यूज़ चैनल के जरिए देख सकते हैं। तो जब से ये टेलीविज़न आया है तो इसने संचार के क्षेत्र में क्रांति ला दी है, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यानवे में देश में केवल एक ही राज्य नियंत्रित टीवी चैनल था दूरदर्शन, यानी कि सरकारी चैनल जो था 1990 की इक्यानवे की बात करें तो केवल एक ही चैनल था, वो था दूरदर्शन। ये आप सभी जानते हैं, डीडी नेशनल और डीडी न्यूज़ वगैरह आते थे, बस यही थे सरकारी चैनल। प्राइवेट चैनल उस टाइम पे इतने नहीं होते थे। फिर क्या हुआ, दौर आया प्राइवेट चैनल का। उन्नीस तक केवल छः सात साल के अंदर सत्तर से ज़्यादा चैनल आ गए और उसमें फिर प्राइवेट चैनल बहुत सारे आ गए। और जैसे आप देखते हो जी न्यूज़ वगैरह या ये दुनिया भर के चैनल जो हैं, दूरदर्शन वाले चैनल को छोड़ के आप बाकी चैनल देखते हो सारे प्राइवेट ही हैं एक तरह से। तो ये चैनल खूब सारे आ गए। इसके ज़रिए क्या हो गया, जो एक तरह से मनोरंजन के नज़रिए से देखें, न्यूज़ के नज़रिए से देखें, आप किसी भी नज़रिए से देखो, ये बहुत महत्वपूर्ण है। आप इसमें स्पोर्ट्स देख सकते हो, गेम देख सकते हो, न्यूज़ देख सकते हो, मूवीज़ देख सकते हो, सॉन्ग सुन सकते हो, मतलब बहुत तरह की ये प्राइवेट चैनल आने की वजह से बहुत ज़्यादा मतलब चेंज आ गया। और यहाँ तक कि आप विदेशी चैनल भी देख सकते हो, इंडिया में रह के आप बाहर के भी चैनल देख सकते हो, और भारत के चैनल भी दुनिया के बहुत सारे देशों में देखे जाते हैं। तो समझ गया, मतलब ये बिल्कुल जो मतलब कभी इम्पॉसिबल था वो अब पॉसिबल हो चुका है। 2000 के बाद दूरदर्शन ने भी अपने चैनलों की संख्या बढ़ा दी, 20 चैनल कर दिए लगभग लगभग। तो देखिए जैसे डीडी न्यूज़ था, डीडी नेशनल था, ये तो पहले आते थे, लेकिन बाद में डीडी भारती, डीडी किसान, डीडी और कई तरह के मतलब चैनल आ गए। उसमें एजुकेशनल चैनल भी आ गए, यानी जिसके जरिए शिक्षा फैलाई जाती थी, यानी शिक्षा बढ़ाई जाती थी। जागरूकता फैलाने के काम में ये टीवी चैनल बहुत महत्वपूर्ण थे, एजुकेशन के मामले में बहुत महत्वपूर्ण थे, और खबरों को तेज़ी से बढ़ाने में भी एजुकेशन एजुकेशनल या न्यूज़ वाले चैनल जो थे ये बहुत ही महत्वपूर्ण थे। तो इस तरीके से आप टीवी के आने से क्या परिवर्तन आया आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो। और देखिए यहाँ पे क्या है, आप ना मतलब ज़रूरी नहीं है कि आप रटे रटाए quetsion का answer दो, इस पर आप quetsion के answer बना के भी दे सकते हो। आप अपनी सूझबूझ से, अपनी क्षमता से बना के answer दोगे तो भी आपको मार्क्स मिलेंगे। अब एक quetsion था, ये काफ़ी important quetsion है, इसे याद रखिए। एक बुक है, उसका नाम है स्त्री पुरुष तुलना, ठीक है। क्या नाम है उस बुक का, एक बार मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ, आप यहाँ से देखिए, स्त्री पुरुष तुलना, मैंने अंडरलाइन कर दिया है। ये पुस्तक लिखी थी, तो quetsion पूछा जा रहा है ये किसने लिखी थी। इसके बाद पूछा गया है कि ये पुस्तक क्या बताती है। तो महाराष्ट्र की एक लेखिका थी जिनका नाम था ताराबाई शिंदे। ये जो थी एक नारीवादी है, यानी फेमिनिस्ट हैं। और ये जो महिला थी इन्होंने क्या करा था, पितृसत्तात्मक जो पैट्रियार्की है उसके खिलाफ, पितृसत्ता जो व्यवस्था थी उसके खिलाफ आवाज़ उठाई। इन्होंने महिलाओं के दर्द को दुनिया के सामने रखा, उनकी तकलीफ़ों को दुनिया के सामने रखा। तो देखिए इन्होंने अपनी पुस्तक में लिखा था स्त्री पुरुष तुलना में एक महिला की कहानी लिखी थी जिसको अदालत ने मौत की सज़ा सुना दी थी। तो अब ये एक विधवा महिला थी, इनको मौत की सज़ा सुना दी गई थी। तो अब quetsion आपका दिमाग में ही आएगा कि आखिर इस महिला ने ऐसा क्या किया था जो उसको मौत की सज़ा सुनाई दी गई। तो देखिए सज़ा का कारण जो था वो ये था कि महिला ने अपने नवजात बच्चे को मार दिया था, यानी इसका नवजात शिशु जो था उसकी हत्या कर दी थी महिला ने। इसके लिए सरकार ने, सॉरी अदालत ने इनको मौत की सज़ा सुना दी थी। तो आपको ये समझ में आ गया। अब आपके दिमाग में एक quetsion आएगा कि इसने मार क्यों दिया अपने बच्चे को।
या क्या कारण रहा होगा? तो उस महिला की जो संतान थी वो अवैध थी। अवैध संतान आप समझते हो, जैसे आ, मैं वर्ड यूज़ नहीं करना चाहता हूँ, आप यहाँ पे देख लीजिए, समझिए, ठीक है। तो अवैध संतान थी वो। अदालत ने महिला को मौत की सज़ा सुना दी। तो फिर ये मुद्दा मतलब तहलका मचा देने वाला मुद्दा बन गया। तहलका मचाने वाला मुद्दा क्यों बना? क्योंकि वो जो अवैध संतान थी जिसकी हत्या में महिला को मौत की सज़ा सुनाई गई है, सर अदालत ने और जज ने ये प्रयास भी नहीं करा कि आखिर ये पता करे कि वो व्यक्ति कौन है जिसकी वो संतान थी। यानी जो उसका पति था, उस सॉरी जो उसका पिता था, उस अवैध बच्चे का जो भी पिता रहा होगा, उसका हस्बैंड तो नहीं था तभी वो अवैध कहा जा रहा है। तो जो भी मतलब उसका पिता था उसके बारे में जानने का प्रयास तक नहीं किया गया जिसकी वो संतान थी, और महिला को सुना दी गई मौत की सज़ा। ठीक है, तो मौत की सज़ा सुना दी गई। इसके बाद ये बुक छापी गई, इसमें स्त्री पुरुष तुलना की गई और उसमें ये वाली बात रखी गई। तो बताया गया कि समाज जो है वो पितृसत्तात्मकता है, सत्तात्मक है, महिलाओं के साथ क्या होता है और इस तरीके की बातें बताई गई। तो इसने तहलका मचा दिया। तहलका इसलिए मचा दिया कि लोग जो नारीवादी संगठन थे उनका कहना था कि भाई उस महिला का जो बच्चा था, उस बच्चे का जो पिता था, उस पिता के बारे में जानकारी लेने के प्रयास क्यों नहीं किया गया, ये quetsion था। तो इसलिए मतलब तहलका मचा। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट कर दें और वीडियो को लाइक कर दिया करें, शेयर कर दें, और ये important quetsion आपके पेपर में आ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।